नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है study with happiness के इस हमारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको एक ऐप के बारे में बताने वाला हूँ जिसे कहते हैं digi Locker, और ये एक सरकारी ऐप है। और दोस्तों, ये आप लोगों के लिए जानना इसलिए भी ज़रूरी है कि इसमें आप जो भी आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स हैं या फिर आपका caste certificate हो गया, domicile certificate हो गया, ये सारे इसके अंदर आपको मिल जाएंगे। आपको पता होगा कि अब जो है दोस्तों, हमें ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता कम हो गई है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ ख़त्म हो गई है, कम हो गई है। जैसे कि आप मान लीजिए आप caste certificate बनवाते हैं या domicile certificate बनाते हैं, ऑनलाइन अप्लाई किया जाता है और उसका जो सर्टिफिकेट बन के आता है उस पर भी डिजिटल साइन होते हैं। तो अगर कोई कहे कि उसकी कोई ओरिजिनल कॉपी, तो आज की तारीख में हर कॉपी उसकी ओरिजिनल कॉपी ही है, क्योंकि किसी में साइन तो है नहीं। तो इस ऐप में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस किस तरीके के डॉक्यूमेंट्स आप यहां से ले सकते हैं, क्योंकि कई बार ये होता है दोस्तों, मान लीजिए आपको इमरजेंसी में ज़रूरत पड़ गई या document verification के समय पर गए और कोई डॉक्यूमेंट आपका मिस है, मान लीजिए हो सकता है caste certificate का मिस हो या फिर कोई और, तो वो आप यहाँ से, जैसे driving licence किसी आईडी की ज़रूरत है, वो भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और वो एज ए ओरिजिनल ही ट्रीट किया जाएगा, क्योंकि ये एक सरकारी ऐप है। तो मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ दोस्तों, इसमें क्या-क्या है इस ऐप के बारे में। और हाँ, अगर वीडियो आपको पसंद आए बाद में तो आप लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि हाँ, यहाँ पर हम डैशबोर्ड पे जाते हैं। इस चीज़ को दोस्तों ऐप आपको इंस्टॉल करने के लिए या फिर इसे यूज़ करने के लिए आपको आधार कार्ड का होना बहुत ज़रूरी है। तो आधार कार्ड जो है वो आपके पास होना चाहिए और वो वाला मोबाइल नंबर, मोबाइल जिससे आपने कि आधार को लिंक कर रखा है। अभी मुझे लग रहा है ये थोड़ा सा स्लो चल रहा है। हाँ, यहाँ पर जाता हूँ मैं। तो जब आप लॉगिन इसमें कर लेंगे, लॉगिन करने के लिए जो है आपको अपना आधार कार्ड की ज़रूरत है। और हाँ, एक चीज़ और, कुछ इसके फीचर नए ऐड हो गए हैं, जैसे कि इंडियन रेलवेज़ के अंदर, इंडियन रेलवेज़ के अंदर जो है आपको एड्रेस प्रूफ या फिर नाम के लिए मांगा जाता है, तो आप इसे भी दिखा सकते हैं। ठीक है, digilocker को as a valid ID proof माना जाएगा। एयरपोर्ट के पे भी आप दिखा सकते हैं इसे। इसके अलावा आप देखेंगे PAN card. हाँ दोस्तों, वैसे तो आपने प्लास्टिक PAN card होता है, मगर डिजिटल PAN card भी इससे डाउनलोड आप कर सकते हैं। और जो driving licence है, जैसे कि आपने देखा होगा चेकिंग वगैरह होती है, आपके पास नहीं है और आपके पास ये मोबाइल है और उसके अंदर आप ये दिखा देते हैं, तो ये भी आपका driving licence ही माना जाएगा। तो ये तो इसके मेन फीचर होगा। मगर एज ए स्टूडेंट आप जो Government Job की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए क्या-क्या आपको मिल सकता है। जैसे कि मैंने इसके अंदर अपने काफ़ी डॉक्यूमेंट्स जो है वो अपलोड कर रखे हैं। आप देखेंगे आधार कार्ड का certificate, domicile certificate, driving licence, LPG, जहाँ जहाँ पर भी PAN card का इस्तेमाल हुआ है दोस्तों, नो आपका आधार कार्ड का इस्तेमाल हुआ है, वो आप कर सकते हैं, या व्हीकल का रजिस्ट्रेशन। मगर यहाँ पर जो आपको दिखाना है दोस्तों, वो मैं दूसरी चीज़ दिखाता हूँ। यूपी का हम खोल के दिखाते हैं कि यूपी गवर्नमेंट ने digilocker से क्या-क्या चीज़ें कनेक्ट कर रखी हैं। तो कई चीज़ें हैं दोस्तों यहाँ पर, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट। तो हम चल रहे हैं स्टेट गवर्नमेंट के अंदर। स्टेट गवर्नमेंट के अंदर जब व्यू ऑल पे जाएंगे आप, तो व्यू ऑल पे जाने के बाद आप उत्तर प्रदेश वाले में जाइए, ठीक है।
उत्तर प्रदेश के अंदर आपको क्या क्या है, जैसे कि ट्रांसपोर्ट जो आपका एक तो ये driving licence है उसके लिए आप हो सकते हैं, जॉइंट एंट्रेंस का हो गया, डिपार्टमेंट ऑफ लीगल हो गया, ई डिस्ट्रिक्ट किसी स्टूडेंट को जो ज़रूरत पड़ती है दोस्तों वो ई डिस्ट्रिक्ट पे पड़ती है, क्योंकि आपने जो भी अपने सर्टिफिकेट वगैरह बनवाए होंगे वो ई डिस्ट्रिक्ट से ही होंगे। अब यहाँ पर क्या क्या है, बर्थ सर्टिफिकेट है, caste certificate है। तो caste certificate आप चाहे ओबीसी के हों, एससी के हों, एसटी के हों, तो आपको जो बनवाना है वो बन गया। अब मान लीजिए आपके पास वो डॉक्यूमेंट नहीं है ओरिजिनल, तो आप यहाँ से ओरिजिनल तो जैसे मैंने कहा कि अब बचे ही नहीं है, क्योंकि जब डिजिटल साइन हो गए तो हर चीज़ ओरिजिनल ही है। तो caste certificate को आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, मान लीजिए कहीं पर ज़रूरत पड़ती है। और साथ में domicile certificate, तो ये भी जो है आप दोनों चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि यूपी, यूपी की जो गवर्नमेंट है, राज्य सरकार की जो नौकरियाँ हैं दोस्तों, उसके अंदर domicile certificate ही इस चीज़ का प्रूफ होता है कि आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं, है ना। तो ये चीज़ आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और इसे लिंक कर लीजिए अपने मोबाइल नंबर, अपने आधार कार्ड से, जिससे कि जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपके पास हमेशा तैयार रहें आपके मोबाइल के अंदर। ठीक है दोस्तों, तो यही मुझे बताना था, जिससे कि document verification में अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट्स कम पड़ते हैं तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। और PAN card हो गया, driving licence हो गया। ये वीडियो दोस्तों आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और जो भी स्टूडेंट से रिलेटेड Government Job की तैयारी करते समय प्रॉब्लम्स वगैरह आती हैं या फिर इश्यूज़ आते हैं, उन पे भी हमारा चैनल जो है वीडियो बनाता रहेगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।